बच्चों, आज आप मेरे साथ आपकी पाठ्यपुस्तक बसंत भाग तीन का पाठ ग्यारह पढ़ रहे हैं, जिसका नाम है जब सिनेमा ने बोलना सीखा। बच्चों, यह एक निबंध है और इस निबंध को लिखा है हमारे लेखक श्री प्रदीप तिवारी जी ने। बच्चों, आप इस पाठ को पढ़ चुके हैं, जान चुके हैं हमारे भारतीय सिनेमा के बारे में कि हमारे भारतीय सिनेमा ने कब से बोलना शुरू किया। बच्चों, हमारा जो भारतीय सिनेमा था वह पहले मूक था। मूक क्यों था? क्योंकि इससे पहले ये बोलती फिल्म बनने लगी थी। इससे पहले जितनी भी फिल्में बना करती थी वह मूक थी। और भारतीय सिनेमा की पहली फिल्म सन 1911 में दादा साहब फाल्के जी ने बनाई थी और फिल्म का नाम था राजा हरिश्चंद्र, जो कि आवाज़ रहित थी, जो कि मूक थी। और हमारे भारतीय सिनेमा में बोलती फिल्म सबसे पहले 1931 में बनी थी और जिसे ईरानी साहब ने बनाया था, जिसका नाम था आलम आरा। बच्चों, आप इस फिल्म के बारे में, ईरानी साहब के बारे में और हमारा भारतीय सिनेमा कब से बोलना शुरू कर दिया, यह आप इस पाठ में पढ़ चुके हैं तथा जान चुके हैं कि हमारे भारतीय सिनेमा के बोलने से हमारे समाज में क्या-क्या परिवर्तन आए। तो बच्चों, आज हम पाठ के इस भाग में इस पाठ पर आधारित अभ्यास प्रश्न हल करने वाले हैं। चलते हैं, हल करते हैं अभ्यास प्रश्न। देखते हैं पहला प्रश्न कहाँ से है। बच्चों, इस पाठ का पहला प्रश्न पाठ से ही लिया गया है। पाठ आप पढ़ चुके हैं तो आपको इन प्रश्नों के उत्तर जल्दी समझ में आ जाएंगे। देखते हैं पहला प्रश्न क्या है हमारा। जब पहली बोलती फिल्म प्रदर्शित हुई तो उसके पोस्टरों पर कौन से वाक्य छापे गए, उस फिल्म में कितने चेहरे थे, स्पष्ट कीजिए। बच्चों, जब आपने पाठ पढ़ा था तो हमारे पाठ का पहली पंक्ति जो थी वह यही थी जिसमें यह बताया गया था कि आलम आरा फिल्म जब प्रदर्शित की जा रही थी तब उसके प्रचार प्रसार के लिए जो पोस्टर बनवाए गए थे उसमें जिज्ञासा उत्पन्न करने के लिए, लोगों को आकर्षित करने के लिए कुछ पंक्तियां छापी गई थी और उन पंक्तियों में यह बताया गया था कि क्या-क्या विशेषताएं हैं इस फिल्म में। और साथ में आपको क्या करना है, आपको इस प्रश्न का भी उत्तर देना है कि इस फिल्म में कितने चेहरे थे। तो बच्चों, देखते हैं हमारे इस प्रश्न का क्या उत्तर है। जब पहली बार बोलती फिल्म प्रदर्शित हुई तो उसके पोस्टरों पर छापा गया था। क्या छापा गया था, आपको कुछ याद आ रहा होगा। देखिए, वे सभी सजीव हैं, सांस ले रहे हैं, शत प्रतिशत बोल रहे हैं, अठहत्तर मुर्दा इंसान जिंदा हो गए। बच्चों, आप इस पंक्ति को ध्यान से पढ़िए, अठहत्तर मुर्दा इंसान जिंदा हो गए, यानी आपके इस प्रश्न में छिपे हुए प्रश्न का उत्तर आपको यही मिल जाएगा। इनको बोलते और बातें करते देखो। तो बच्चों, ये जो पंक्तियां थी यह फिल्म के प्रति लोगों को आकर्षित करने के लिए और बताने के लिए थी कि इस फिल्म में क्या विशेषताएं हैं और यह अन्य फिल्मों से अलग कैसे है। साथ ही में यह लिखा हुआ है यहाँ पर अठहत्तर मुर्दा इंसान जिंदा हो गए।
अठहत्तर मुर्दा इंसान, यानी कि इस फिल्म में अठहत्तर लोगों ने काम किया है। इस फिल्म में हमें अठहत्तर चेहरे दिखाई देते हैं। पोस्टर पढ़ के स्पष्ट रूप से बताया जा सकता है कि फिल्म में अठहत्तर चेहरे थे। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ, देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या है जो कि पाठ से लिया गया है। पहला बोलता सिनेमा बनाने के लिए फिल्मकार अर्देशिर एम ईरानी को प्रेरणा कहाँ से मिली? उन्होंने आलम आरा फिल्म के लिए आधार कहाँ से लिया? विचार व्यक्त कीजिए। बच्चों, आपको इस प्रश्न में यह बताना है कि जब हमारे ईरानी साहब के मन में बोलती फिल्म बनाने का विचार आया तो वह विचार कहाँ से आया और साथ में उन्होंने अपने विचार को क्रियान्वित करने के लिए जो कहानी चुनी वह कहाँ से ली। बच्चों, जब हम कोई भी नया काम शुरू करते हैं, कोई भी नया काम करते हैं, तो हमारे मन में कहीं ना कहीं से उस बात के लिए प्रेरणा आती है। ऐसा ही हमारे ईरानी साहब के साथ हुआ। ईरानी साहब के साथ क्या हुआ देखते हैं। पहला बोलता सिनेमा बनाने के लिए फिल्मकार अर्देशिर ईरानी को प्रेरणा हॉलीवुड की एक बोलती फिल्म शो बॉट से मिली। बच्चों ध्यान दीजिए, याद करने की कोशिश कीजिए। ईरानी साहब को पहली बोलती फिल्म बनाने की प्रेरणा हॉलीवुड की फिल्म शो बॉट से मिली, जिसमें क्या था, जो कि एक बोलती फिल्म थी जिसके की पात्र और कलाकार बोलते थे। सबाग फिल्म आलम आरा बनाने का आधार उन्होंने पारसी रंगमंच के एक लोकप्रिय नाटक को बनाया और उसी पर आधारित पटकथा तैयार की। बच्चों, उन्होंने शो what film से प्रेरणा ले ली। प्रेरणा लेने के साथ इस पर काम करना शुरू किया। काम करने के साथ उनको कहानी की ज़रूरत पड़ी और उन्होंने जो कहानी ली वह पारसी रंगमंच के एक लोकप्रिय नाटक से ली, यानी जो हमारी फिल्म आलम आरा है वह पारसी रंगमंच के एक नाटक पर आधारित है और उसी पर आधारित उन्होंने फिल्म तैयार की। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ, देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या है। विट्ठल का चयन आलम आरा फिल्म के नायक के रूप में हुआ था, लेकिन उन्हें हटाया क्यों गया? विट्ठल ने पुनः नायक होने के लिए क्या किया? विचार प्रकट कीजिए। हाँ बच्चों, जो हमारी पहली फिल्म थी आलम आरा, उसके जो नायक थे, नायक का नाम था विट्ठल साहब। पहले जब ये फिल्म बनाई जा रही थी या बन रही थी तब नायक के रूप में विट्ठल साहब का चयन किया गया था, लेकिन कुछ परेशानी थी विट्ठल साहब के साथ, इसके कारण विट्ठल साहब की जगह महबूब जी को ले लिया। फिर विट्ठल दास जी को बुरा लगा और हमारे विट्ठल साहब वापस से उन्होंने क्या किया, यह आपको बताना है कि फिल्म के नायक बनने के लिए उन्होंने क्या किया। तो बच्चों, विट्ठल का चयन आलम आरा फिल्म के नायक के रूप में हुआ था, किंतु उन्हें इसलिए हटाया गया क्योंकि उन्हें उर्दू बोलने में मुश्किल होती थी। बच्चों, यह हमारी जो फिल्म थी यह मूक नहीं थी, सबाक थी, यानी इसमें हमें बोलना भी था, संवाद बोलना भी था और संवाद के साथ चेहरे के भाव भी दिखाने थे। और जो उस समय की जो भाषा थी वह हमारी हिंदुस्तानी थी, यानी कि हिंदी और उर्दू का सम्मिश्रण थी। और जो हमारे ये विट्ठल साहब थे उनको उर्दू बोलने में बहुत कठिनाई होती थी। इस कारण हमारे जो ईरानी साहब थे उनको लगा कि यह फिल्म बहुत ज़्यादा नहीं चलेगी, अगर विट्ठल साहब बोल ही नहीं पाएंगे तो हमारी इस बोलती फिल्म का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। इसलिए सबाक फिल्म का नायक उन्होंने इनकी जगह महबूब जी को चयन कर लिया। फिर इन्होंने वापस नायक बनने के लिए ईरानी साहब पर मुकदमा कर दिया और उस मुकदमे को लड़ा था पाकिस्तान के प्रधानमंत्री मोहम्मद अली जिन्ना ने। बच्चों, उस समय वो प्रधानमंत्री नहीं थे, उस समय वो वकालत किया करते थे। प्रधानमंत्री तो जब हमारे देश का विभाजन हुआ था उसके बाद बने थे और उनका मुकदमा वकील मोहम्मद अली जिन्ना ने लड़ा। देखिए, आप ध्यान दीजिए, यहाँ पर लिखा हुआ है वकील। अगर वो प्रधानमंत्री के रूप में मुकदमा लड़ते तो यहाँ पर प्रधानमंत्री आता, चूंकि वो उस समय वकील थे इसलिए यहाँ पर हमने लिखा है मुकदमा वकील मोहम्मद अली जिन्ना जी ने लड़ा और विट्ठल मुकदमा जीत गए और फिल्म पुनः फिल्म के नायक बन गए। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ, देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या है। पहली सबाक फिल्म के निर्माता निर्देशक अर्देशिर को जब सम्मानित किया तब सम्मानकर्ताओं ने उनके लिए क्या कहा था, अर्देशिर ने क्या कहा, इस प्रसंग पर लेखक ने क्या टिप्पणी की है, लिखिए। इस प्रश्न में आपको क्या करना है, इस प्रश्न में आपको बताना है कि जब हमारे ईरानी साहब को सम्मानित किया जा रहा था तब सम्मानकर्ताओं ने उन्हें क्या कहा था और ईरानी साहब ने उसका क्या जवाब दिया था और फिर लेखक ने इस पर क्या टिप्पणी की है, यानी कि लेखक ने इस पर अपने क्या विचार व्यक्त किए हैं, आपको इस प्रश्न में लिखना है। तो बच्चों, मैं आपको बताती हूँ कि पहली सबाक फिल्म के निर्माता निर्देशक अर्देशिर को जब सम्मानित किया गया था, बच्चों आपको याद आ रहा है कि उन्हें सम्मानित क्यों किया गया था? क्योंकि उन्होंने 1931 में भारतीय सिनेमा की पहली बोलती फिल्म बनाई थी और इस बोलती फिल्म के 25 वर्ष पूरे होने के बाद उन्हें 26वें वर्ष सम्मानित किया गया था। तब सम्मानकर्ताओं ने उन्हें भारतीय सबाक फिल्मों का पिता कहा था। सबाक फिल्मों का पिता क्यों कहा था? क्योंकि पहली बोलती फिल्म बनाने का श्रेय उनको ही जाता है। अगर वो भारतीय सिनेमा में बोलती फिल्म नहीं बनाते तो हमारा सिनेमा अब भी मूक ही रहता।
तब अर्देशिर ने सम्मानकर्ताओं से कहा, मुझे इतना बड़ा खिताब देने की ज़रूरत नहीं है, मैंने तो देश के लिए अपने हिस्से का ज़रूरी योगदान दिया है। ज़रूरी योगदान मतलब मैं मेरे देश को आगे बढ़ाने के लिए, देश में कुछ नया करने के लिए जो कर सकता हूँ मैंने वही काम किया है, इसके लिए मुझे किसी खिताब की ज़रूरत नहीं है। इसी प्रसंग ने लेखक ने टिप्पणी की है कि वे अत्यंत विनम्र स्वभाव के व्यक्ति थे। विनम्र स्वभाव ही तो है बच्चों इनका कि इतना बड़ा खिताब उन्हें दिया जा रहा है और वो ये कह रहे हैं कि इतना बड़ा खिताब देने की आपको आवश्यकता नहीं है, मैंने तो देश के लिए जो ज़रूरी काम था वही किया है। उनकी उपलब्धि को भारतीय सिनेमा के जनक फाल्के को भी अपनाना पड़ा, क्योंकि वहाँ से सिनेमा का एक नया युग प्रारंभ हुआ। बच्चों, जो फाल्के साहब थे, जो कि अब तक मूक फिल्म बना रहे थे, उन्होंने भी इनके देखा देखी सवाक फिल्में बनाना शुरू किया, जिससे कि भारतीय सिनेमा के इतिहास में एक नया युग प्रारंभ हो गया। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ, देखते हैं हमारा अगला प्रश्न कहाँ से है। तो बच्चों, हमारा जो अगला प्रश्न है वह पाठ से आगे से लिया गया है। क्या है देखते हैं वह प्रश्न। मूक सिनेमा में संवाद नहीं होते, उसमें दैहिक अभिनय की प्रधानता होती है, पर जब सिनेमा बोलने लगा तो उसमें अनेक परिवर्तन हुए। उन परिवर्तनों को अभिनेता, दर्शक और कुछ तकनीकी दृष्टि से पाठ का आधार लेकर खोजें, साथ ही अपनी कल्पना का सहयोग भी लें। बच्चों, मैं आपको एक बात बताती हूँ, जब हमारे यहाँ मूक सिनेमा चल रहा था या मूक सिनेमा बनता था, उसमें संवाद नहीं होते थे, भाषा की बात तो होती ही नहीं थी, तो फिर मनोरंजन किससे होता था? मनोरंजन दैहिक अंग संचालन से होता था। यानी आप शरीर के जो भी क्रियाकलाप करते थे, उछलते थे, कूदते थे, जो भी आप भाव दिया करते थे अपने चेहरे से, उनके जरिए ही उसमें मनोरंजन होता था। लेकिन जब सिनेमा बोलने लगा तो उसमें बहुत सारे परिवर्तन आए। उन परिवर्तनों का असर अभिनेता, दर्शक और कुछ तकनीकी आधार पर हुआ। इसमें भी कुछ-कुछ परिवर्तन आने लगे। तो आपको क्या करना है, आपको इस प्रश्न के उत्तर में यह बताना है कि जब हमारा भारतीय सिनेमा बोलने लगा तब उनमें क्या-क्या परिवर्तन आए। तो देखिए, मूक सिनेमा में संवाद न होने के कारण केवल अंगों का प्रयोग किया जाता था। जब बोलती फिल्में बनने लगी तब अभिनेताओं में यह परिवर्तन आया कि उनका पढ़ा लिखा होना आवश्यक हो गया, क्योंकि अब उन्हें संवाद बोलने पड़ते थे। हाँ बच्चों, पहले जो सिनेमा बनता था वह तो मूक बनता था, उसमें बोलने की कोई ज़रूरत नहीं थी। आपका शरीर अच्छा हो, आपको अच्छे से उछलना कूदना, अंग संचालन करना आता हो, वह ज़रूरी था। लेकिन अब हम बोल रहे हैं, हमें संवाद बोलने पड़ रहे हैं और संवाद बोलने के लिए हमें संवाद पढ़ने भी पड़ते हैं। तो अब जो समय आया उसमें अभिनेता हो या अभिनेत्री हो, उनका पढ़ा लिखा होना आवश्यक हो गया, क्योंकि पढ़ा लिखा अभिनेता या अभिनेत्री अच्छे से पढ़ सकता है और उनका उच्चारण भी बहुत अच्छा होता है। और आप लोगों को पता है कि हम लोग जो अनुकरण करते हैं वह अभिनेता या अभिनेत्री का ही करते हैं, उनके जैसा बनने की कोशिश करते हैं। और दर्शकों पर भी अभिनेताओं का प्रभाव पड़ने लगा। नायक नायिका के लोकप्रिय होने से औरतें अभिनेत्रियों की केश सज्जा और उनके कपड़ों की नकल करने लगी। हाँ बच्चों, अब जो पढ़ी लिखी अभिनेत्रियां आने लगी थी, उनके केश सज्जा यानी जिस तरह से वो अपने बाल बनाया करती थी, जिस तरह के वो कपड़े पहना करती थी, औरतें उनका अनुकरण करने लगी थी। और तकनीकी दृष्टि से भी कुछ बदलाव आए। क्या बदलाव आए कि फिल्में अब अधिक आकर्षक लगने लगी थी और गीत संगीत का महत्व भी बढ़ने लगा था। बच्चों, जब हमारे यहाँ बोलता सिनेमा बनने लगा था तब क्या हुआ था? इससे पहले गीत संगीत बिल्कुल भी प्रचलन में नहीं थे और अब हम संवाद बोल रहे हैं, संवाद के साथ साथ हमारे चेहरे पर भाव आ रहे हैं, हम फिल्मों में गीत संगीत का प्रयोग कर रहे हैं, तो वह बहुत ही अधिक आकर्षक लगने लगा था। इसके अलावा हिंदी उर्दू भाषाओं का महत्व भी बढ़ने लगा था और जन प्रचलित बोलचाल की भाषाओं का प्रचलन बढ़ने लगा था। जन प्रचलित बोलचाल की भाषाओं का प्रचलन क्यों बढ़ने लगा था? क्योंकि बच्चों, हम सिनेमा बनाते हैं वह तो लोगों के मनोरंजन के लिए ही बनाते हैं। अगर हम मनोरंजन के लिए सिनेमा बना रहे हैं, लोगों के लिए सिनेमा बना रहे हैं और हम उसकी भाषा ऐसी रख दें कि लोगों को समझ में नहीं आए, तो क्या लोग उस फिल्म को देखेंगे? नहीं देखेंगे। इसलिए अब जो हमारी जन प्रचलित आम भाषा थी उसमें सिनेमा बनने लगा। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ, देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। डब फिल्में किसे कहते हैं? कभी-कभी डब फिल्मों में अभिनेता के मुंह खोलने और आवाज़ में अंतर आ जाता है, इसका कारण क्या हो सकता है? बच्चों, इस प्रश्न में आपको क्या करना है, आपको पहले यह बताना है कि डब फिल्में क्या होती है और फिर आपको यह बताना है कि जब हम डब फिल्में बनाते हैं तो हम यह देखते हैं कि हमारे अभिनेता और अभिनेता की आवाज़ दोनों में अंतर आ रहा है, तो आपको इसका कारण बताना है। तो बच्चों, इसका उत्तर देखिए इस तरह से है। जब फिल्मों में अभिनेता और अभिनेत्रियां अभिनय तो करते हैं परंतु संवाद नहीं बोलते। हाँ बच्चों, क्या होता है, कई बार फिल्मों में अभिनेता होते हैं और अभिनेत्री होती हैं, वो अभिनय तो करते हैं लेकिन वो अपने मुंह से संवाद नहीं बोलते, उनके बदले संवाद कोई और व्यक्ति बोलता है और उन संवादों को और अभिनेता के अभिनय को मिलाने की कोशिश की जाती है। यानी वो अपने होठ हिलाते हैं, अपने मुंह से डायलॉग बोलते हैं, लेकिन उनकी आवाज़ हम नहीं लेते, आवाज़ किसी और व्यक्ति की लेते हैं और फिर उसको हम डब करना कहते हैं और फिर उनको जब हम आपस में मिलाते हैं तो वह डब करना कहलाता है। अभिनय और संवाद का संयोजन करके फ़िल्म को दर्शकों के समक्ष प्रस्तुत किया जाता है। कभी-कभी फ़िल्मों में आवाज़ या अभिनेता के मुंह खोलने में अंतर आ जाता है, यानी कि अभिनेता जो मुंह खोल रहा है वह संवाद उससे आगे या पीछे चल रहा है। बच्चों, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि फ़िल्मों की भाषा और डब की भाषा के अंतर से या फिर किसी प्रकार की कोई तकनीकी दिक्कत होती है तब ऐसा हो जाता है और संवाद संयोजन की खराबी से ही यह अंत अंतर आ जाता है। बच्चों, जब हम संवाद संयोजन करते हैं यानी अभिनेता के संवाद बोलना और जो दूसरी बात चल रही है यानी अभिनेता अभिनय कर रहा है और कोई व्यक्ति संवाद बोल रहा है, उन दोनों को जब हम मिलाते हैं और वह सही तरीके से मिल नहीं पाते हैं तब यह अंतर आ जाता है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न हमारा अनुमान और कल्पना पर आधारित है। बच्चों, इसमें आपको क्या करना है? इसमें आपको अपनी कल्पना शक्ति का प्रयोग करना है और अनुमान के आधार पर अपने प्रश्नों के उत्तर देने हैं। किसी मूक सिनेमा में बिना आवाज के ठहाकेदार हंसी कैसे दिखेगी? अभिनय करके अनुभव कीजिए। बच्चों, इस प्रश्न में आपको क्या करना है? इस प्रश्न में आपको अनुभव करना है। कैसे अनुभव करोगे? जब आप कोई भी फिल्म देखोगे उसको बिना आवाज की देखोगे और फिर उसमें कोई हंसी का सीन आएगा, दृश्य आएगा, उसमें आपको देखना है कि वह कैसा लग रहा है। तो बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर इस तरीके से है, जब मूक सिनेमा में अभिनय किया जाए तो केवल हाथ पैर चलाकर चेहरे के अभिनय से मूक या बिना आवाज के हंसी का ठहाका लगाने का प्रयास किया जाता है। बच्चों, आप लोग एक दिन क्या करना, मैं आपके लिए बहुत अच्छा काम बताती हूँ। आप लोग टेलीविज़न सब लोग देखते हैं, आप किसी दिन एक काम यह करना, जब आप टेलीफिल्म में आपकी कोई मनपसंद सिनेमा आ रहा हो, मनपसंद फिल्म आ रही हो, तो आप उसकी आवाज़ बिल्कुल बंद कर देना और फिर उस फिल्म को समझने की कोशिश करना। तो बच्चों, आप लोगों को बहुत मज़ा आएगा और साथ में आप देखेंगे कि आप उनके चेहरे की भाव भंगिमाओं को देखकर उनकी बात जो कहना चाह रहे हैं वह समझ पाते हैं या नहीं समझ पाते हैं। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। मूक फिल्म देखने का एक उपाय यह है कि आप टेलीविज़न की आवाज़ बंद करके फिल्म देखें, उसकी कहानी को समझने का प्रयास करें और अनुमान लगाएं कि फिल्म में संवाद और दृश्य की कितनी हिस्सेदारी है।
बच्चों, आपसे इस प्रश्न में एक काम करवाया जा रहा है। क्या काम करवाया जा रहा है? आपको टेलीविज़न देखने के लिए कहा जा रहा है और टेलीविज़न में आपको फ़िल्म देखने के लिए कहा जा रहा है और उस फ़िल्म को देखने के साथ आपको एक काम यह करना है कि जब आप फ़िल्म देखना शुरू करें, उससे पहले आपको टेलीविज़न की आवाज़ बिल्कुल बंद कर देनी है। जब आप देखेंगे और उसकी कहानी समझने का प्रयास करेंगे और साथ में आप अनुमान लगाएँगे कि अगर यह फ़िल्म बिना आवाज़ की है तो क्या दृश्य हमें अच्छे से समझ में आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं? बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर इस तरीके से होगा। अगर हम टेलीविज़न की आवाज़ बंद करके फ़िल्म देखेंगे तो हम पाएँगे कि संवाद और दृश्य की हिस्सेदारी ही सबसे अधिक होती है। बिना संवाद के दृश्य नीरस लगते हैं, अनेक बातें अस्पष्ट रह जाती हैं। बच्चों, हमारी फ़िल्मों में संवाद का विशेष रूप से महत्व होता है, क्योंकि कई बार हम फ़िल्म काम करते करते भी देखते हैं, हम दृश्य देखें या ना देखें, पर हम उसके संवाद सुन लेते हैं तो संवाद सुनकर ही हम अनुमान लगा लेते हैं कि इस तरह का कार्य किया जा रहा है और संवादों के अभाव में हम अपने मन के भाव व्यक्त नहीं कर सकते, क्योंकि आप चेहरे से अपने भाव दिखा दोगे, लेकिन आपके मन के अंदर क्या चल रहा है, वह तो आप कहोगे संवाद के माध्यम से, तभी पता चलेगा। बच्चों, आज आपने मेरे साथ आपकी पाठ्यपुस्तक जब भारतीय सिनेमा ने बोलना सीखा पाठ के अभ्यास प्रश्न हल किए। बच्चों, मुझे पूरा विश्वास है कि आपको इन प्रश्नों के उत्तर बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे और सारे प्रश्नों के उत्तर आपको यहीं याद हो गए होंगे। बच्चों, अगर आपको इसमें कठिनाई आ रही है तो आप वापस इन प्रश्नों के उत्तर देखिए और याद करने की कोशिश कीजिए, ताकि जब आप परीक्षा में इस पाठ से संबंधित कोई भी प्रश्न आए तो आप बहुत ही अच्छे से इनके उत्तर लिख पाएँ। धन्यवाद बच्चों।